स्वागत आप एज इपन बात करें इंडिया वर्सेस अफ अपरिका के बीच होने वाले स्रीज के दूसरे टीट वेंटियाइज के बार में तो इस मैच के लिए कौन हो का मारी मेगा गरें लिए ट्रंपलेर से सब्सक्राइब करें अब सलते हैं पिछ की तरफ मेच खेला जाएगा सेंट जोर्ज पार्क टुकूबरावे ठीक है यहां देखो आप लाश्ट सीजन जो मेच हुए है जो इनका होता है साउथ अफ्रिगा टी-20 लिग उसके ठीक है रिसेंड में जो मेच वही खेले के हैं आपे 130 बड़ा स्कोर पार्लेर रोयल्स ने स्कोर को चेज कर लिया है ठीक है साथ विगिट पैसर को मिले पांच विगिट मिले थे स्पिनर को यहां पर 210 बड़ा है दो विगिट के नुकसान पर चेज करने वाली टीम इसकोर को चेज नहीं कर पाती है डर्बन सुपर जाइंट्स श्यासी पर ओल आउट हो जाती है दो विगिट पैसर को मिलते है नो विगिट मिलते है स्पिनर को इससे पहले देख लो आप 127 बन रहा है 10 विगिट के नुकसान पर जिसको चेज हो जाता है ठीक है काफी क्लोज यह मेच रहता है चेज विगिट पैसर को मिलते है साथ विगिट मिलते है स्पिनर को यहां पर आपको एक नॉर्मल स्कोरिंग देखने को मिलिए ठीक है एक मेच में आप देखोगे तो बहुत इच्छा स्कोर बना इसके अलावा सभी मेचों में नॉर्मल स्कोर बना बाकी जो एडवांटेज है वह इस्पिनर की दरब ज्यादा है इस लिग में ठीक है बाकी यहां पर इंटरनेशनल में ज्यादा हुए नहीं यह काफी टाइम हो गया 2020 में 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 तो यह जो मै पाकी के इस पेसर दोनों के लिए कुछ न कुछ रहने वाला है अब दोनों टीम के विस देखो तो आस तक पच्छिस टी टीवेंट आइज हुए तेरा बार भारत्य टीम जीती है दस बार जीती है साउत अफृगा लास्त चार बेस देखो दो बार जीती है वार्टीटिए कि दो बार जीते हैं साउत अफ्रिया यह पराबर सा है ज्यादा अफ्रेक्ट नहीं है अपने देख लिए बारते टीम की जो पॉसिबल प्लेंग लेट रहने वाली है सुबह बिंगिल के साथ ओपनिंग करेंगे जश्वाल उसके बास रेस है सुर्य कुमार यादाओ रिंकू पॉसिंग जीते सर्मा लविंदर जडिजा दिपक चाहर रही विश्णोई अर्ष दिप सिंग और मोहमस सिराज आपको फेल दोए नजर आएंगे टीम चेंज यह कर सकती है कि हो सकता है कुल्दी पियादों को रही विश्णोई से पहले मोका मिल जाए स्रीज में बागी व जा सकती है कि यहां देखो आप गिल का फोर्म देखो आप 26 नो बानवा तेइस इकावन असी नोट आउट और चैर बहुत श्यांदर प्लेयर काप इंपूटेंट बनने वाला है सुभम गिल काप एच्छा प्लेयर हमेशा रन बनाता है और वल्टकप में बेच्छे फोर्म से ठीक है जच्वाल आते ही हिट करने को देखता है यह फिस कंडिशन थोड़ी अलग होगी ठीक है तो हो सकता है इस टाइडिंग में विकेट भी निकल जाए स्रेज़ेव देखो आप सतंतर एक्सो अठाथाइस एकसो पांच चार आठ तरेपन यह अच्छा प्लेयर है बह टीम का केप्टन भी है तो काफी इंपोर्टेंट रहने वाला है साउथ अफरिका के अगेंस तो बहुत ही श्यांदर बेटिंग करता है आगे मैं आपको बता हूँ है यह देखो रिंकु सिंग सतंतर नोट आउट बाइस नोट आउट इक्टिस नोट आउट बेटिंग नि सब्सक्राइब का इडवांटेज भी रहने वाला है कि जड़िया को देखो पैथिसर ने एक वीट नोट आउट पांच वीट जीरो जीरो नोट प्लस जीरो लास्ट टीन गेम से विकेट लेसे लेकिन इसमें विकेट मिलने चांस है क्योंकि किसले मैचों के एकोडिंग इस पढ़ती है तो थोड़ी बहुत बेडिंग भी करना जानता है दिपक चाहा इसके लागत विश्णोई को मोका मिलना चाहिए कुल दिप से पहले एक वीगिट दो वीगिट एक वीगिट दो वीगिट निकालता काफी शांदर बोलर है और साथ अफरिका के बेस्ट में इसको ज्यादा फेस किये नहीं है तो काफी रहने वाला है तो अविश्णोई अर्सदिप सिंख जीरो च्यार वियट जीरो एक वीट एक वीट दो एक विट और है उनके अच्छा रिकोर्ड है इसका है ध्रोड में आगे आपको बताऊ तो अर्शिदीप्सिंग सब कुछ में आपको टेलिग्राम चैनल पर बताता हूँ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलिग्राम चैनल का लिंक दिया हूँ आपको जोइन करना जर्री है ठीक है साथ में मेगा जील के लिए बैतन कोंबिनेशन भी में आपके साथ वहाँ पर सेर करूंगा अब अपन देख लेते हैं साउथ अपरिका की जो पॉसिबल प्लेइंग लेवन रहने वाली इस गेम के लिए रिजा हेंडिक्स के साथ ओपनिंग करेंगे एम ब्रिज जे उ इसके लाव फ्लुक आयो खेल सकते हैं बाकि स्वेन्वी पे स्पीन है तो दोनों स्पीनर्स के खेल लेके चांस ज्यादा रहेंगे अब रिजा एंडिक्स को देखो बैलिस उन्चालिस अठाइस जीरो फिच्छी बाराश्यांदार प्लेयर है बहुत ही शांदार टेक्निक इसके अलावा पूरी तरस से फ्लॉप है तो आप चाहो तो ड्रोप करके चल सकते हो ठीक है राइट है बैटर है राइट हम फास्ट मेडियम में गलते से लिखा गया है यहां पर आरे है और है और है और है कि ट्रेश्टर इस्टप को देखो आप 27, 25, 24, 119, 57 बहुत अगर टीम चांस है कि इसको तो अप दो अडरी खिलाए कि अगर टीम नीचे रखते है फिर इतना ज्यादा इंपोडेंट नहीं रहेगा अगर यह उपर खेलना आता है तीन या चार नंबर पर तब काफी ज्यादा इंपोडेंट प्लेयर बन सकता है सेलेक्शन काफी लोर अच्छा प्लेयर पोटेंशिल प्लेयर है माकरम साथ एकराणवे चे नोट आउट नो पचीश दस रन प्लस एक वीड़ हर मेच में विकित निकालता है नहीं हर मेच में विकित नहीं लेगा स्वरी क्योंकि ज्यादा बोलिंग माकरम करता नहीं बेटिंग के नजरी से आप विकिट कीपिंग भी यही करने वाला है क्योंकि टरेश्टन शिटल्स टीम विकिट कीपिंग कम करवा थी है विकिट कीपर वाले सेसेर स्वर में दिख आपको जरूर wszystk तीम एका दोर जरूर तरश्टन के पास जा सकती है बाकी डेविड मिलर बहुत ही शांदर प्लेयर चोविस एकसो एक तीन जीरो दो पचास की शांदर इनिंग और भारती टीम इसे बहुत ही पसंद आती बहुत ही तगड़ा खेलता भारती टीम की अगेंस माइकरो एंसन की च ही ठीक प्लेयर खेल जीरो एक विकीट टीन विकीट तीन विकीट दो विकीट चार विकीट विकीट बाइद ज्वाब फ़र्म में थे इनके बोलर हालांकि ये भी सेंप आइनल में बाहर हो गये बागी एच्छी टीम थी वर्लेकप में बहुत ही शांदर के आ रहे और इनक बॉल्लियम्स जीरो एक वीट थीन विकित और जीरो परेश सम्सिर को देखा पेक विकित जीरो दो बिसक्राने चैना रहें काफी लिए रहने वाले कि यहां से टिम डेवन फ्रेयर को ट्राय करना चाहिए त्रेसट मैली सेक्षवार्ट तीन विकेट जिरो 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 उन्चालिस प्लस एक विकेट अपन देख लाएं जब भी यह दोने टी में आमने सामने तो कौन सा प्लेयर प्रफॉम कता है यह जानना आपके के लिए काफी ज्यादा इंपोटेंट प्लेयर है हालांकि बहुत से प्लेयर है जो करेंट स्कुरेट में आजकल नहीं है जब भी जब यह हैट टीम में थे तो उनकी जेगा आपको खाली दिखेगी यहां देखो आप सूरिय कुमार यादाओ अर्स डिप सिंग भारतिय टी आपको 61 बनाता हो दिख रहा है सूरिय कुमार पचास नोट आउट यानि सूरिय कुमार यादाओ बोत ही ज्यादा इंपोर्टेंट प्लेयर बनने वाला है इसके लाओ अर्स दिप सिंग निकालता है ठीक है यह आप यहां पे कर लें ना अर्स दिप सिंग ठीक है तीन विक लिगिट्व माकरम इंपोरट्रैन्ट तरह सकता है स्पिं को अचेलता है ठीक है मिलर तो हमेसाइच हांदार भारती डिम के अगेंस अलांकि बेंग थारी नीछी ही हम बड़ा किक थेpower के किया अर्प देख लेकsten परेंते लिए आपके वीश तरफ से केसो माराज लिजार्ड विलियंस और ट्रेस्ट निस्टब हर में मैं आपको ट्रम्प बताता हूं लोग सेलेक्शन परसेंटेज करने वाला है इनकी तरफ से केसो माराज लिजार्ड विलियंस और ट्रेस्ट निस्टब जब टोप वर्डर में बेटिंग करें तब इन्पोर्टेंट रहेगा बाकि आप फिर टोप वर्डर में बेटिंग नहीं कर रहा है लाइनपस की टाइम पर बता दूँगा तब आप के इस परकार से टीम मैंने अभी के लिए बनाई है हेंडिक क्लासन को दोनों टीमों में रखा है इसके लाज सुर्य कुमार यादा सुबंगिल्स रेस ही है ठीक है शिराज विष्णोई अर्षदीप सिंग रीजा हेंडिक से अडन माकरम जी कोड़े और केसो माहराज को मैंने सुर्य कुमार यादाउ डेविड मिलर यसेश्वी जस्वाल माइक्रो एंसन आडम माकरम को मैंने यहां पर रखा है यहां में रिजा इंडिक्स को नहीं लिया है अर्षदीप सिंग को रही विष्णोई को लिया है केसो मारा लिजाड विलियमस और जी कोड़े को मैंने ट् बारत्य टीम के टोप ओडर की तरब से आप देखोगे तो सुभम गिल अच्छा उप्शन रहने वाला है केप्टन सी के लिए और सूर्य कुमार यादाओ अच्छा उप्शन है यह दोनों ही बहुत ही शांदार खेलते हैं बड़ी पारी सर्या से यहर भी को भी आप कर सकते हो अर्सदीप सिंग को और रवी विष्णोई काफी ज्यादा इन्पोर्टेंट प्लेयर बन सकते हैं इस गेम के लिए साथ अफ्रिका के तरह आप नदर डालोगे तो टोप ओडर में दो नए प्लेयर है तो यह देखते हुए इनके मिडिल ओडर का बेस्ट में आप